प्रेम शब्द बहुत पॉपुलर है, व्यापक है सारे संसार में, लेकिन प्रेम क्या है ये इरले बिरले जन जानते हैं। दो तत्व होते हैं, एक दिव्य, एक माइक। दिव्य तत्व भगवान है और माइक तत्व जगत है। दिव्य तत्व आनंद स्वरूप है, माइक तत्व उसके विपरीत दुख ही दुख है। दिव्य तत्व अनंत है, माइक तत्व नश्वर है। अतएव दिव्य प्रेम अविनाशी है और माइक प्रेम नश्वर है। माइक प्रेम के लिए माइक मन चाहिए, दिव्य प्रेम के लिए दिव्य मन चाहिए। तो प्रेम वास्तव में दिव्य ही होता है। माइक एरिया में तो लोगों ने जबरदस्ती बना लिया है, बनावटी। हम तुमसे प्यार करते हैं, प्रेम करते हैं, तो प्रेम तो नित्य है, लेकिन संसार का प्रेम तो अनित्य है। क्योंकि प्रेम जो संसारी होता है उसका आधार स्वार्थ होता है। जितना स्वार्थ जिससे उतना प्यार उससे। स्वार्थ कम प्यार कम, स्वार्थ खत्म प्यार खत्म। दिन में सौ बार आप लोग अनुभव करते हैं, मां से, बाप से, बेटे से, बीबी से, पति से। जिसका जितना अधिक स्वार्थ आप सिद्ध कर दे उतना अधिक प्यार ले ले।
पड़ोसी से ले लें, दुश्मन से भी ले लें। और स्वार्थ क्या है, ये भी दो प्रकार का है। एक तो संसारी स्वार्थ और एक दिव्य स्वार्थ। दिव्य स्वार्थ माने भगवान का स्वार्थ और संसारी स्वार्थ ये माँ बाप, बेटा, स्त्री, पति, ये बदलने वाले। कितनी माँ बन चुकी है आप लोगों की पता है? आप अपनी माँ को, ये शारीरिक माँ को कहते हैं मेरी माँ है। ये तुम्हारी माँ कब तक है? एक दिन बनी और एक दिन समाप्त हो जाएगी। तुम मर गए, बात खत्म, दूसरी माँ होगी। ऐसे बदलती रहती है माँ। बाप भी, बीबी, पति, बेटा, बेटी सब बदलते रहते हैं। लेकिन फिर भी आप लोग भूल जाते हैं कि ये तो मेरी माँ नहीं है, क्योंकि बदल जाएगी। जो चीज बदल जाएगी वो हमारी कैसे? पता नहीं किस दिन बदल जाए, ये भी नहीं भरोसा कि बेटा तो जूनियर है, पहले बाप मरेगा। अरे पहले बाप न मरे, बेटे ही मर जाए। रोज देखते हैं संसार में हम अटैचमेंट करते हैं मन का संसार में, माने माँ बाप, बेटा, स्त्री, पति, धन, प्रतिष्ठा, इन सब चीजों में क्यों करते हैं? हम समझते हैं हमारा मतलब हल होगा इनसे। क्या मतलब है तुम्हारा? तुम्हारा मतलब क्या है? बस यही पर हम गलती कर गए। तुम्हारा माने तुम का, अब तुम माने, तुम माने हमने शरीर को मान लिया तुम, हम।
शरीर नहीं है हम तुम, क्योंकि मरने पर हम लोग क्या बोलते हैं? आज दिनेश संसार से चला गया और ये लेटा कौन है? ये उसकी बॉडी है, उसका शरीर है। तो इसका मतलब हम तुम चला गया वो है। हाँ, अगर हम तुम शरीर होता तो फिर उस मरे हुए शरीर को जैसे हम पहले प्यार करते थे, माँ बाप बेटा स्त्री पति, ऐसे अब भी करते। अरे निकालो निकालो घर से बाहर, जल्दी करो, सड़ जाएगी लाश, बदबू आएगी। अरे इससे तो बड़ा प्यार करता था बाप माँ बेटा बेटी, अब क्या हो गया? अजी वो जिससे करता था वो चला गया। तो इसका मतलब यह है कि जो अंदर चेतन है, जिसको आत्मा कहते हैं, जीव कहते हैं, जो मां के पेट में बाहर से आया, पेट में बना नहीं, मां के पेट में तो ये शरीर बना, उस शरीर में बाहर से आई आत्मा, आत्मा आई तो हम उसको आज संसार में आने पर उसको हमने नाम दिया, ये दिनेश है, रमेश है, गणेश है, ऐसा नाम दे दिया। जब मर गया तो फिर आत्मा कोई माना, आज वो चला गया। तो फिर जब हम और तुम शरीर नहीं है तो फिर हमारा स्वार्थ भी शरीर का स्वार्थ नहीं होगा। हमारा स्वार्थ अलग है, शरीर का स्वार्थ अलग है। शरीर को भोजन मिले, पानी मिले, हवा मिले, धूप मिले, ये पंच महाभूत का शरीर है तो पंच महाभूत का सामान मांगता है, नहीं तो ये समाप्त हो जाएगा। जैसे बना था वैसे ही समाप्त हो जाएगा। जिन जिन चीजों से बना है उन उन चीजों में मिल जाएगा।
लेकिन आत्मा बना नहीं, बाहर से आया है, बाहर चला जाएगा। उस आत्मा का स्वार्थ परमात्मा की प्राप्ति। परमात्मा को हम नहीं मानते जी, फिर तुम क्या किसको मानते हो? आनंद। आनंद कैसा होता है ये हम नहीं जानते। मिलता है कभी? हाँ, मां को चिपटाया आनंद मिला, बाप को चिपटाया आनंद मिला, रसगुल्ला खाया आनंद मिला। अच्छा, ये जो आनंद आपको मिलता है ये बना रहता है? नहीं। रसगुल्ला एक खाया ज्यादा आनंद मिला, दूसरा खाया आनंद कम, तीसरा आनंद और कम, चौथा बस आनंद खत्म, पांचवा और नहीं नहीं, नहीं हम उल्टी हो जाएगी। जो पहले रसगुल्ले में आनंद था वो सब खत्म हो गया। एक बार देखा मसूरी कैसा है, ये पहाड़ है, ऐसा है, ऐसा है। दोबारा चलो मसूरी देखा मैं, क्या देखा मैं, तो वही तो है। शादी होती है, एक लड़की जाती है ससुराल, देखने आते हैं लोग, चलो लड़की देखा मैं, एक बार देखा, उसके बाद चलो आज फिर लड़की देखा, अब क्या देखा मैं बार बार देखा है। अब कोई नहीं आता देखने। वो लड़की बीमार हो गई, घर में कोई नहीं है, वो कह रही है पड़ोसी से, भैया दवा मंगा दो, टाइम नहीं है। सब स्वार्थ का नंगा नाच है ये संसार। बेटा पानी पिला दे, दौड़ के गया। वाह शाबाश, क्या मेरा बेटा है, श्रवण कुमार है। फिर थोड़ी देर बाद, बेटा जरा चश्मा ला दे, वो बैठा है। हमने कहा चश्मा ला दे, फिर भी बैठा है। क्या राक्षस पैदा हुआ है। लो पांच मिनट में वो राक्षस भी हो गया।
दिन भर आपके घर में ये नाटक होता है, माँ बाप बेटा स्त्री पति के साथ। हमारी बात मान लिया, बहुत अच्छा आदमी है, अच्छा बाप है, अच्छी माँ है। हमारी बात नहीं माना, क्या हमारे भाग्य भी है, ऐसा पति मिला, ऐसा बाप मिला। <laughs> ये प्यार कैसा है जिसका आधार स्वार्थ हो और बदलता रहे और समाप्त हो जाए। आपने रसगुल्ला कभी खाया है? हाँ। कितनी बार? पचास बार। क्यों? एक बार खा लेते और उसके बाद फिर उसका ध्यान कर लेते, आजा रसगुल्ला वो जो परसों खाया था वो आनंद मिल जाए। नहीं मिलता। एक बार जिस बच्चे को चिपटाया उसके बाद ध्यान कर लो, हाँ बच्चे आजा, आ गया, आनंद मिल गया। नहीं नहीं, फिर से चिपटाना कंपलसरी है। अच्छा चिपटाया बच्चे को आनंद मिला, दोबारा और आनंद कम दोबारा जाओ बेटा खेलो। <laughs> जिस बे, बेटे को चिपटा करके माँ सो सोई, नींद आ गई, बेटे को छोड़ दिया, बेटा मर गया, मरने दो, हम तो गहरी नींद में सो रहे हैं, ये आनंद सबसे बड़ा है। ये इस, ये प्रेम, ये आनंद है क्या बवाल, खिलवाड़ है तो। आया गया, आया गया, आया गया। जैसे सवेरे की धूप बड़ी लंबी और दोपहर को हम जब खड़े हुए तो धूप अंदर ही रह गई, शरीर में ही, छाया नहीं कहीं रही दिखाई पड़ी। ऐसे ही संसार का प्यार है। लेकिन जो सच्चा प्रेम होता है वो प्रतिक्षण बढ़ता है, घटता नहीं। ठीक इसी का उल्टा है संसार का प्रेम, ये प्रतिक्षण घटता है और एक दिन समाप्त हो जाता है।
तो प्रेम दिव्य वस्तु है, यानी भगवान का पर्यायवाची शब्द समझो। भगवान का स्वरूप क्या है? आनंद। प्रतिक्षण बढ़ने वाला अनंत मात्रा का, और संसार का प्रतिक्षण घटने वाला अनलिमिटेड। आज एक गरीब को साइकिल मिली, उससे जा रहा था अकड़ के बैठ के, उधर से मोटरसाइकिल आई, निकल गई। अरे साइकिल भी कोई सवारी है। मोटरसाइकिल मिल गई, उधर से कार आई, उसका छिट्टा पड़ा कीचड़ का, कपड़े खराब हो गए। क्या मोटरसाइकिल भी कुछ है, कार होती है। आगे का सुख देखकर पीछे वाला सुख समाप्त हो जाता है। क्यों सब दुखी हैं? अरे हमसे नीचे कोई है? हाँ है, हमारे दो आंख है, एक आंख वाले बहुत हैं। एक आंख वाला सोचता है हमारे एक आंख है, ये तो अंधा है। लेकिन जब अपने से ऊपर वाले को देखते हैं तो हम पिचक जाते हैं। नीचे वाले को देखा, आप कितना पढ़े हैं? बीए। आप? हम तो डीलिट है। ओ, अपने से ऊपर वाले को हम देखकर अहंकार करते हैं, खुश होते हैं, और ऊपर बहुत हैं। अरे हम कितने पैसे वाले हैं, कहना बिल गेट्स हैं, हम मुकेश अंबानी हैं। अरे मुकेश अंबानी या <laughs> बिल गेट्स कोई मसूरी खरीद सकता है? अरे एक मोहल्ला भी नहीं खरीद सकता। <laughs> अरे तो उस बिल गेट्स वगैरह से तो अनंत गुना बड़ा कुबेर है। हाँ, कुबेर अगर हो जाते हम, अरे कुबेर का अनंत गुना बड़ा वो भगवान श्री कृष्ण है। वहां जाकर एंड होगा, बाकी सब दुखी।
अपने से आगे वाले को देख के सब दुखी है। अब आगे कोई न कोई है, इसलिए कोई भी संसारी कितने ही सामान मिल जाए, यत पृथिव्याम व्रीहियवम हिरण्यम पशवस्त्रियः, अगर सारा संसार एक आदमी के नाम लिख दिया जाए तो भी उसको सुख नहीं मिलेगा और टेंशन मिलेगा। आज देखो हमारे देश का या किसी भी देश का प्राइम मिनिस्टर कितना दुखी है, उसको क्या सुख है। इसको मनाओ, इसको मनाओ, नाराज न हो जाए, इसको मनाओ, इसकी खुशामद करो, इसको आ, बाजार में अकेले मत जाना, गोली मार देंगे। उसका बेटा भी नहीं जा सकता। हर समय डर, हमारे डिफेंस वाला हमको न गोली मार दे। बड़े बड़े प्राइम मिनिस्टरों को उन्हीं के लोगों ने मार दिया। और देखिए आप सब लोग यहां बैठे हैं, घूम रहे हैं बाजार में मस्ती से, कोई डरता नहीं। कितना बड़ा सुख है आपको। आपके पास एक मकान है, दो कमरे हैं, आपकी बीबी उठी और उसने ए, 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 झाड़ू लगाया, काम खत्म। एक के पास दस कमरे हैं, उसमें झाड़ू कैसे लगावे एक बीबी? एक नौकर चाहिए, नौकर रख लिया, उसने चोरी कर दी, हे रो रहे। <laughs> और बड़े आदमी हुए, दिन भर टेंशन उनको, आज ये हो गया, आज वो हो गया। देखो एक आप अकेला आदमी, आप सब लोग पहले अकेले पैदा हुए, तो क्या दूध पी लिया मां का या बाहर का, अब आज उठा उठा करके विभोर हो रहे हैं। बाप मर गया, मर जाने तो हमको क्या पता, कोई चिंता नहीं किसी की। अब जरा बड़े हुए, मम्मी को पहचानने लगे, पापा को पहचानने लगे। अब मम्मी मरी तो रोने लगे, अब और परिवार हो गया, चार छह लड़के, लड़कों के लड़के, अब बड़े खुश, देखो हमारा इतना बड़ा परिवार है। अब इतना बड़ा परिवार में देख के बड़े खुश हुए। हाँ, अरे क्या हुआ? वो लड़के का एक्सीडेंट हो गया। उसका क्या हुआ? वो कैरेक्टरलेस हो गई। उसका क्या हुआ? रोज टेंशन, हे भगवान कैसे मरे, क्या करें, जहर खा लें। बड़े विभोर हो रहे थे कि हमारा देखो इतना बड़ा परिवार है, आज एक मरा उसके वियोग में रो, दूसरा मरा इसको टाइफाइड हो गया, इसको कैंसर हो गया। क्या सुख मिल रहा है बड़ा परिवार होने से आपके? आप अकेले जब थे तो अकेले का दुख मिलता था, हमको बुखार हो गया, हमको बस हो गया। बाकी किसी को, पड़ोसी को बीमार रहे, बुखार रहे, बा हमारी बला। अब जितना परिवार बढ़ गया, जितना संसार मिला अधिक, उतने अधिक दुख, और हम उसी को मांगते हैं। हाँ, हमारे भी ऐसा होता, हमारे भी ऐसा होता। तो संसार मिलने से सुख नहीं, दुख मिलता है। भगवान में आनंद है, ये हमारा असली स्वार्थ है। जिस दिन ये डिसीजन हो जाए तो भगवान से प्यार हो जाए, हो जाए। एक लड़की जा रही है, एक लड़की की जाती हुई देख देखा एक लड़के ने, जरा गौर से, बड़ी सुंदर है, बस इतने में ही लड़की की भाव तन गई, ये लोफर है, लफंगा है, गुंडा है, हमको घूर रहा है। और गुरु की सहेली ने बताया इसी से सगाई हुई है। अच्छा अच्छा, सब उल्टा हो गया। इससे स्वार्थ सिद्ध होगा, इसलिए सब उल्टा हो गया। जो भाव तनी थी वो देखने के बार बार कामना हो रही है। हाँ, कैसी नाक है, कैसी आंख है, कैसा चलता है।
यह संसार स्वार्थ का नाटक है, नाटक, खिलवाड़ है। ये प्रेम यहाँ हो ही नहीं सकता। प्रेम हरि गुरु में है, क्योंकि उनका हमसे स्वार्थ नहीं है, हमारा उनसे स्वार्थ है। ये डिसीजन लाना है, चाहे एक जन्म में लाओ, चाहे हजार जन्म में लाओ।